Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि छोटे बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। छोटे बच्चों को आपने अक्सर चौक, मिट्टी या फिर दीवार पर किए गए पेंट की खुरचन खाते हुए देखा होगा। बच्चों की इन हरकतों से घर वाले बहुत परेशान हो जाते हैं। कई बार मना करने के बाद भी बच्चे ये आदत छोड़ नहीं पाते हैं। मिट्टी खाने की ये समस्या ना ही केवल बच्चों में है बल्कि बड़े लोगों में भी देखा गया है। हालांकि ये समस्या 1 से 7 साल के आसपास के बच्चों में ज़्यादा देखी जाती है। आपको मैं ये बता दूं कि बच्चों में कुछ विशेष प्रकार के पौष्टिक तत्वों जैसे आयरन, जिंक आदि की कमी हो जाने से मिट्टी जैसी अजीबोगरीब चीज़ें खाने की इच्छा पैदा होती है। छोटे बच्चों में मिट्टी खाना खून की कमी की निशानी होती है। इसका कारण बच्चों की खुराक में केवल दूध का भी होना हो सकता है। हर चीज़ में दूध का मिश्रण होने से बच्चों में खून की कमी हो जाती है। बच्चों की खुराक में अनाज, दाल, सब्जियों की कमी होने से भी ये दिक्कत आती है। कुछ बच्चों में मिट्टी खाने की आदत ऑटिज्म नामक बीमारी की वजह से भी होती है। इस बीमारी में बच्चे का मानसिक विकास ठीक तरह से नहीं हुआ रहता है। हालांकि कभी-कभार बच्चे ऐसा सिर्फ जिज्ञासा की वजह से भी करते हैं। आसपास के वातावरण को समझने के लिए वे हर चीज़ को मुंह में डालकर परखने की कोशिश करते हैं, लेकिन बढ़ते उम्र के साथ-साथ उनकी ये आदत छूट जाती है। तो मैंने आपको बताया कि छोटे बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।